अगर आप व्रत में डीप फ्राई करके कुछ खाते हैं फलाहार तो ये वाली रेसिपी आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप आवाज़ सुन सकते हैं कितना क्रिस्पी है ये और बनाना बहुत ही आसान है और आप एक बार बनाकर इसको स्टोर करके रख दीजिए, पूरे नौ दिन आप आराम से फलाहार कर सकते हैं। अगर सेंधा नमक खाते हैं तो डालिए, नहीं तो उसे स्किप करके भी ये बना सकते हैं। बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही टेस्टी बनता है। आप ऐसे भी नॉर्मल डेज़ में भी चाय के साथ खाने के लिए इसको बनाकर आप डब्बे में स्टोर करके रख सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में। बहुत ही इजीली बन जाएगा और टेस्टी भी लगेगा, बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। तो ऐसे ही easy delicious and quick recipe के लिए अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पसंद है तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। तो इसके लिए आलू चाहिए, मेन आलू ही है। तो आलू को अच्छे से मैंने छील लिया है और पानी में रखा है ताकि ये काला नहीं हो। ग्रेटर ले लेंगे, बहुत बारीक वाले से नहीं ग्रेट करना है, मीडियम वाले से ग्रेट करना है और इसी डायरेक्शन में करना है ताकि जो आलू का हम लच्छा बना रहे हैं ना, वो लंबा बनेगा तो देखने में अच्छा लगेगा। खाने में तो छोटे वाले का भी टेस्ट सेम ही आएगा, बट देखने में थोड़ा सा इतना लंबा लंबा होगा तो अच्छा लगेगा। तो आपको डायरेक्ट पानी में ही इसको ग्रेट करना है। क्रिस्पी बनाने के लिए ये प्रोसेस बहुत ही इम्पोर्टेंट है और आलू काला नहीं हो तो इसके लिए आपको पानी में इसको ग्रेट करना है और पानी में ही रखना है। आपको जितना बनाना हो उसके अकॉर्डिंग पहले आलू को ग्रेट कर लीजिए अच्छे से। देखिए पानी का कलर कितना चेंज हो गया है। आलू में बहुत ज़्यादा स्टार्च होता है तो इसको बहुत अच्छे से धोना होता है और जब भी ऐसे भी काट के हम ऐसे रखते हैं तो काला होने लगता है। तो आपको पानी में ग्रेट करना है और इसको तीन चार बार अच्छे से वॉश करना है, धोना है इसको। आप ये वाली रेसिपी स्टार्टिंग में ही बना कर रख लीजिए, रोज़ रोज़ बनाने का कोई झंझट नहीं है। अब आलू को हम अच्छे से धो लेंगे दो तीन बार, जब तक कि पानी साफ़ नहीं आने लगे इसमें से। जब तक इस, इसका स्टार्च ख़त्म नहीं हो तब तक आपको धोना है। धोने पर ही जब भी हम आलू का चिप्स बनाते हैं या फिर ये नमकीन बनाते हैं तभी वो क्रिस्पी बनता है। तो आप ये प्रोसेस बिल्कुल भी स्किप ना करें, अच्छे से इसको धोएं जब तक कि ट्रांसपेरेंट पानी नहीं आने लगे। और जब साफ़ पानी आने लगेगा ना तो उसके बाद थोड़ा सा नींबू का रस लेंगे और लास्ट टाइम में इसको वॉश करेंगे। अगर आप फास्ट में नींबू नहीं खाते हैं तो आप स्किप कर दीजिएगा, ये नॉर्मल डेज़ में बनाने के लिए है तो उस टाइम में आप नींबू डाल कर बना सकते हैं। इससे क्या होगा ना, कलर इसका ना बिल्कुल भी बाद में भी डार्क नहीं होगा, बहुत अच्छा सा कलर आता है। लेकिन फास्टिंग में बहुत लोग नींबू नहीं खाते तो आप स्किप कर सकते हैं। अब एक बार लास्ट टाइम भी छान लेते हैं इसको अच्छे से।
अब एक टॉवल लेंगे क्लीन, उसके ऊपर जो भी आलू का लच्छा है ना उसको अच्छे से फैला देंगे ताकि जिस जो भी इसमें एक्स्ट्रा पानी है ना वो निकल जाए। ये बहुत ज़रूरी है। आप चाहें तो फ़ैन के नीचे भी थोड़ी देर के लिए रख सकते हैं, चार पाँच मिनट के लिए। नहीं तो ऐसे भी टावल से आप साफ़ कर लेंगे, पोंछ लेंगे ना तो इसका पानी निकल जाएगा। ऐसे ऊपर से टैप टैप कर लेंगे टावल रख के और ये ड्राई हो जाएगा। देखिए बिल्कुल अलग अलग हो गया ना। तो इस तरह से आप टावल से भी या फिर टिश्यू से भी कर सकते हैं इसको ड्राई। जब तक पानी थोड़ा रहेगा ना तो ये जब हम फ्राई करेंगे ना तो क्रिस्पी होने में टाइम लगेगा और बहुत छींटा तेल से निकलेगा। तो इस बात का आप ध्यान रखें। अब तेल को अच्छे से गर्म करेंगे, घी डालें या तेल डालें, जो भी आप खाते हो। उसके बाद काजू को फ्राई कर लेंगे एक से दो मिनट के लिए। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है इसको फ्राई होने में। और तेल अच्छे से गर्म करने के बाद आपको फ्लेम मीडियम कर देना है। अब इसको निकाल लेते हैं, ये फ्राई हो गया है। इसके बाद मूंगफली भी फ्राई कर लेंगे, वो ज़रूर डालिएगा, बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा। आप चाहे तो रोस्ट करके भी डाल सकते हैं, लेकिन इसी ऑयल में आलू का जो लच्छा हमने बनाया है उसको भी फ्राई करना है, तो मैंने फ्राई कर दिया है। और अगर आप नवरात्रि में बीच में डीप फ्राई नहीं करते हैं तो आप ऐसे नॉर्मल डेज़ में इसे बना सकते हैं, या फिर नवरात्रि के पहले नेक्स्ट टाइम ट्राई ट्राई कीजिएगा पहले बनाने का। अब करी पत्ता भी ऐसे फ्राई करके थोड़ी देर के लिए निकाल लेते हैं। अब आलू को फ्राई करेंगे। तो तेल को बहुत अच्छे से पहले गरम करेंगे क्योंकि आलू बिल्कुल ठंडा है। तो जैसे हम डालेंगे ना आलू तो इसका टेम्परेचर बिल्कुल डाउन हो जाएगा। तो तेल बहुत अच्छे से गरम करेंगे, उसके बाद आलू डालेंगे इसमें और उसके बाद फ्लेम को मीडियम कर देंगे। इसको मीडियम टू लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है, तभी ये क्रिस्पी बनेगा और खाने में टेस्टी लगेगा। ऑयली भी नहीं बनेगा, सॉगी भी नहीं होगा, ठंडा होने के बाद भी और क्रिस्पी बना रहेगा। बच्चों को फ्रेंच फ्राइज या चिप्स बहुत पसंद आता है, तो आप ऐसे भी बच्चों के लिए बनाकर इसको रख सकते हैं। शाम में जब भी कभी अगर वो मांगते हैं कि कुछ चाहिए चिप्स वगैरह, तो आप ये उनको दे सकते हैं क्योंकि उनको बहुत पसंद आता है पोटैटो का कोई भी चीज़ और ये बहुत ज़्यादा क्रिस्पी लगता है। आप चाहें तो इसमें और ढेर सारा नट्स भी डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो। अब ये फ्राई हो गया है, इसको निकाल लेते हैं। इसका कलर जैसे चेंज होगा ना, थोड़ा सा श्रिंक होने लगेगा तो आपको पता चल जाएगा कि ये क्रिस्पी है। इसका शेप भी थोड़ा चेंज हो जाएगा।
अब इसको ऐसे ही छन्नी के ऊपर ही रखना है, टिश्यू के ऊपर बिल्कुल भी नहीं रखना है, नहीं तो वो सौगी बन जाएगा, मॉइस्चर आ जाएगा उसमें। ऐसे ही दूसरा बैच भी फ्राई कर लेते हैं। देखने से ही पता चल रहा है कितना क्रिस्पी है ये। और आपको जो भी फ्राई करना है उसको छन्नी के ऊपर ही रखना है ताकि जो भी एक्स्ट्रा ऑयल है वो भी निकल जाए और ठंडा हो जाए। अब किसी बड़े से बोल में रखेंगे इसको और इसमें जो भी हमने फ्राई किया हुआ है peanut और ये काजू, आप देख सकते हैं कितने आसानी से ये टूट रहा है, बहुत ही क्रिस्पी बनता है। अब जो मूंगफली और काजू फ्राई करके हमने रखा है उसको इसमें मिक्स करेंगे। फास्टिंग में बना रहे हैं तो आप बस सेंधा नमक डालिए, अगर नहीं खाते तो उसे भी स्किप कर सकते हैं, और थोड़ा सा काली मिर्च पाउडर। अगर नॉर्मल डेज़ में बना रहे हैं तो आप इसमें चाट मसाला भी ऐड कर सकते हैं या पेरी पेरी मसाला भी डाल के खा सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है। तो आप कब बना रहे हैं उस पर डिपेंड करता है। तो मैंने बस काली मिर्च और थोड़ा सा सेंधा नमक डाला है और फिर ऊपर से करी पत्ता जो हमने फ्राई किया था उसको भी डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही क्रिस्पी बनता है, तो आप मिक्स करेंगे तभी ये जो लच्छा बना है ना वो टूटने लगेगा। तो हल्के हाथों से करना है ताकि बिल्कुल चूर चूर ना हो और देखने में अच्छा लगे। खाने में तो अच्छा लगेगा ही, देखने में भी बहुत टेस्टी लग रहा है, आप देख सकते हैं। आराम से इसे आप बनाइए और एयर टाइट कंटेनर में पैक करके रखिए और जब भी खाना हो निकाल के दीजिए, खाइए। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही इजी तरीके से आप बना पाएंगे इसको। बस जो भी टाइम लगता है आलू को ग्रेट करने में और उसका पानी सोखने में, फ्राई करने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो आप एक बार ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ऐसे ही easy delicious and quick recipe के लिए प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, पसंद आए तो शेयर ज़रूर कीजिएगा। Thank you.